Hello friends, my name is Vipin Kumar Shivhare. Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षा वर्ष 2018 में मैंने प्रदेश में फोर्थ रैंक हासिल की थी और वर्तमान में Unacademy प्लेटफॉर्म पर टीचिंग के सिलसिले में मैं सिक्स दिसंबर को संडे को मैं सायं चार बजे एक स्पेशल क्लास लेने जा रहा हूँ, जो कि एथिक्स पेपर से रिलेटेड है। और एथिक्स जो पेपर है ये मेंस प्रोस्पेक्टस से काफ़ी महत्वपूर्ण पेपर होता है और जिसमें जो मार्किंग होती है वो काफ़ी बेहतर अन्य जो जीएस के बाकी तीन पेपर होते हैं, GS one, GS two, GS three, उन पेपर से काफ़ी बेहतर होती है। और ये चूँकि पारंपरिक विषय नहीं है, इसमें हम लोग बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। और बाकी विषय जैसा कि हम लोग देखते हैं कि पारंपरिक होते हैं, तो ये जो चूँकि विषय पारंपरिक नहीं है और इसमें क्रिएटिविटी का बहुत बेहतर एक मिश्रण करके हम लोग बहुत अच्छे मार्क्स इसमें गेन कर सकते हैं। तो इसी सिलसिले में मैं संडे को सायं चार बजे जो कि एथिक्स में गांधी जी गांधी जी का जो दर्शन है, जो कि काफ़ी एक अपने आप में काफ़ी विशाल है, काफ़ी विविध है, तो उसके विभिन्न आयामों पर हम लोग चर्चा करेंगे। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो हमारे राष्ट्रपिता हैं महात्मा गांधी, उनका एक जो एक गांधीवाद है, तो वो संपूर्ण विश्व में उसको माना जाता है, सर्वमान्य है। और इसी उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष दो अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, जो कि यूनाइटेड नेशन ने जिसको स्वीकृत भी किया है, उसको प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो महात्मा गांधी का जो दर्शन है ये एथिक्स के पर्पज से तो महत्वपूर्ण है ही। और जब हम प्रशासनिक एक नीति शास्त्र की बात करते हैं, जब एक आप प्रशासनिक अधिकारी बनेंगे तो एक जो प्रत्येक व्यक्ति जो अंत्योदय ऐसी एक संकल्पना है, एक ऐसा व्यक्ति जो पंक्ति में अंतिम है और उसका भी उदय हो और उस तक जो है जितने भी गवर्नमेंट रिसोर्सेज हैं, जो सरकारी संसाधन हैं, उस अंतिम व्यक्ति तक भी उनकी पहुंच सुनिश्चित हो, ये जो अंत्योदय जैसी परिकल्पना है ये महात्मा गांधी के विचारों को प्रतिबिंबित करती है। और जैसा कि हम जानते हैं कि उन्होंने धर्मराज, जैसे उन्होंने कहा था कि धर्म की स्थापना, तो उनका जो आशय था <clears throat> वो धर्म का मतलब था, धर्म का जो आशय था वो अंतरात्मा से संबंधित था, जो कि हमारी अंतरात्मा जब किसी कार्य के लिए इंगित हम लोगों को करती है तो निश्चित रूप से वह कार्य काफ़ी पवित्र और काफ़ी फलदायी होता है। और जैसा कि कई लोग बहुधा देखा जाता है कि धर्मराज को एक विशेष धर्म विशेष से जोड़ देते हैं, जबकि धर्मराज का जो तात्पर्य है, जो आशय है, वो किसी धर्म विशेष से नहीं है। उसका तात्पर्य अंतरात्मा के शासन से है, जो कि प्रत्येक व्यक्ति में अंतर्निहित होती है और काफ़ी हद तक वह अंतरात्मा व्यक्ति को जो भी दुष्कर्म है उन पर धकेलने से, उन पर जाने से स्वयं को बचाती है। और जो सत्कर्म हैं, जो कि व्यक्ति की ज़िंदगी में काफ़ी महत्वपूर्ण एक अपनी भूमिका निभाते हैं, उन उनको उनको उन सत्कर्मों से व्यक्ति को आगे बढ़ाने में या उसकी जो विकासात्मक भूमिका है उसमें काफ़ी एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। और जैसा कि कई जगह हम लोगों ने देखा है कि गांधी जी का एक सिद्धांत था, जैसे आँख के बदले आँख, मतलब अर्थात इसका आशय इस प्रकार है कि जैसे किसी व्यक्ति की यदि आँख, लोगों में यदि आँख के बदले आँख लेने की भावना अगर आ जाती है, अर्थात जो बदले की भावना है, प्रतिशोध की भावना है, यदि ये भावना किसी भी व्यक्ति में अगर आ जाती है तो निश्चित रूप से उसका जो परिणाम होगा वो भी काफ़ी भयंकर होगा और वो एक ना रुकने वाली एक जो प्रक्रिया है, एक निरंतर प्रक्रिया है, उसका एक हिस्सा बन जाएगा और जो कि काफ़ी विनाशात्मक एक अपनी भूमिका है वो निभाएगा, जो कि मानव जाति की भलाई में कदापि उचित नहीं होगी। और ऐसे ऐसे महात्मा गांधी का जैसे नव्य वेदांत का एक सिद्धांत था, और जैसे जो प्रकृति है हमारी, तो हमारी प्रकृति में हम लोगों की जो आवश्यकताएं, अर्थात मानव जाति की जो आवश्यकताओं का एक जो भी वस्तुएँ हैं, यानी कि जो उपभोग की जो वस्तुएँ हैं वो पर्याप्त हैं, प्रकृति उनको उनकी जो है पूर्ति करने में पर्याप्त सक्षम है। लेकिन जब व्यक्ति इन उपभोग की वस्तुओं से पूर्ति करने के बाद जब लालच जैसी जो कुप्रवृत्ति है, जब इसका एक सहारा लेता है, जब इस रास्ते पर पग रख लेता है, तो फिर प्रकृति के पास उसको देने के लिए शायद कुछ नहीं बचता है। ये जो इतने बेहतर जो सिद्धांत हैं, जो आज भी उतने ही प्रासंगिक हैं जितने आज से सौ साल पहले या पचास साल पहले जो थे, वो उतने आज भी प्रासंगिक हैं। और हम लोग देख रहे हैं कि व्यक्ति आज जो लालच है उसके चलते या उसको जो है फॉलो करते हुए प्रकृति से जो संसाधनों का एक दोहन है, वो एक अकु एक अंधाधुंध दोहन जो करता जा रहा है, तो उसके बदले में हम लोग देख रहे हैं आज कि जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग में ग्लोबल वार्मिंग है और जो जलवायु परिवर्तन है और भी जो जैसे ग्लेशियरों का पिघलना और जो प्रवाल भित्तियाँ हैं उनका नष्ट होना, ये जो सारी जो प्रकृति में हम परिवर्तन देख रहे हैं, इतने बृहद स्तर पर जो परिवर्तन हो रहे हैं, जो लैंडस्लाइड है, जो भूस्खलन है उनकी संख्या बढ़ती जा रही है, जो चक्रवात है उनकी संख्या बढ़ती जा रही है, सुनामी है उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो भी प्रकृति जो विध्वंसात्मक जो कार्य कर रही है, उनकी जो बारंबारता है वो कहीं ना कहीं जो मनुष्य का जो एक लालच का एक सिद्धांत है या जो लालचीपन उसका जो है ये उससे हम इसको कोरिलेट कर सकते हैं। और निश्चित रूप से यदि वर्तमान में जो मनुष्य है, वर्तमान का जो मानव है, यदि वो गांधी जी के जो नव्य वेदांत का सिद्धांत है कि व्यक्ति की जो भी आवश्यकता है वो सब प्रकृति से सुनिश्चित हो सकती हैं, केवल लालच जो है वो प्रकृति सुनिश्चित नहीं हो सकता है। अगर इस नव्य वेदांत के सिद्धांत को एक मानव जाति या संपूर्ण मानव प्रजाति इसका अनुपालन करती है तो निश्चित रूप से जो विध्वंसात्मक जो प्रकृति परिवर्तन करने जा रही है या जो चल रहे हैं, इन पर एक जिसे हम कहें लगाम बहुत आसानी से लगाई जा सकती है। और जैसे हम लोग प्रैक्टिकल जो व्यवहारिक जो व्यवहारिक जो नीति शास्त्र है, अगर जब हम उसको समझते हैं तो जैसे गांधी जी ने सात पापों का एक वर्णन किया है, जैसे कि जो सिद्धांत रहित राजनीति नहीं होना चाहिए, सदाचार रहित जो ज्ञान है वो सदाचार रहित नहीं होना चाहिए, उसमें सदाचार का समावेश हो, और जो धनोपार्जन है उसमें परिश्रम मिला हुआ हो, अर्थात परिश्रम रहित जो धनोपार्जन होगा वो व्यक्ति को विकृत या जो कहें मानसिक विकृत एक अवस्था में ले जाता है। तो इससे जो विभिन्न हम देखते हैं कि विभिन्न व्यक्ति उल्टे सीधे जो भी दुष्कर्म जो हैं, जो कि ऐसे कर्म जो मानव भलाई में बिल्कुल भी नहीं हो सकते हैं, तो ऐसे जो कर्म होते हैं कहीं ना कहीं जो परिश्रम रहित धनोपार्जन होता है उसके आने से होते हैं। तो ये जो व्यवहारिक जो बातें हैं या जो व्यवहारिक नीति शास्त्र है और वह भी गांधी का जो दर्शन है उसके परिप्रेक्ष्य में हम लोग इस पर एक गंभीर और एक गहन चर्चा हम लोग इस लेक्चर जो जो कि हम संडे को लेंगे सायं चार बजे हम उसमें करेंगे और सेशन काफ़ी बड़ा जाएगा और आप लोग जो है जितने ज़्यादा लोग हों वो उसमें सम्मिलित हों। और मुझे विश्वास है कि जो गांधी जी की जो विचारधारा है वो एक प्रशासन प्रशासकीय नीति शास्त्र में कैसे आज एक उसकी प्रासंगिकता है और आज कैसे वो सर्वमान्य है, इस चीज़ को हम लोग बहुत ही गहनता से, बहुत ही बारीकी से समझेंगे। और मुझे विश्वास है कि जो उस दिन हमारा सेशन होगा और उसमें जो भी स्टूडेंट, जो भी पढ़ने वाले, जो भी तैयारी करने वाले, शिक्षण कार्य से जो भी संबंधित जो भी विद्यार्थी होंगे, उनका एक बहुत अच्छा उनको एक जो भी एग्ज़ाम है, जो भी परीक्षा है, मेंस से संबंधित जो भी परीक्षा है, उसमें सीधा उनको लाभ मिलेगा। जय हिंद दोस्तों।